Class 10th power sharing, स्वागत है आप सभी का इस video में। Power sharing को रैपिडली रिवाइज करने वाले हैं। बड़ा मजेदार चैप्टर, छोटा चैप्टर, उंगलियों पे गिना जा सकता है। चार टॉपिक अगर मैं आपको बताऊं तो वो चार टॉपिक क्या है। सबसे पहले तो आपको बेल्जियम और श्रीलंका की कहानी, बेल्जियम और श्रीलंका का एथनिक कंपोजिशन, समस्या और समाधान। समस्या पे नहीं, समाधान पे फोकस करेंगे, तो वो समझना है। ये ब्रॉडली चार टॉपिक दो टॉपिक में से निकल गया है। इसके अलावा power sharing क्यों डिजायरेबल है, मॉरल रीजन, प्रूडेंशियल रीजन, और साथ ही साथ एक बड़ा लंबा चौड़ा टॉपिक जो है what are the different forms of power sharing, तो उसमें जो चारों सब टाइप्स हैं कि पावर कैसे कैसे शेयर की जाती है, इतना अगर आपने ध्यान कर लिया तो इसके बाहर चैप्टर में कुछ नहीं है, पूरा का पूरा आपकी नजरों के सामने सभी दौड़ के जाने वाला है, पकड़ लेना। शुरू करते हैं चैप्टर बेल्जियम की कहानी के साथ में। जैसे हमारे हरियाणा वाले ताऊ का जो राज्य है ना, उतना बड़ा ये एक देश है यूरोप में। बेल्जियम जो है चार तरफ से घिरा हुआ है किन देशों से, तो फ्रांस, नीदरलैंड, लक्समबर्ग और जर्मनी, ये चार कंट्रीज के साथ उसकी बॉर्डर शेयर होती है। वहां के एथनिक कंपोजिशन की अगर बात की जाए कि वहां किस प्रकार के लोग रहते हैं, तो वहां पे लैंग्वेज के बेसिस पे आप देखोगे डच भाषा बोलने वाले और फ्रेंच भाषा बोलने वाले लोग हैं। वन परसेंट जर्मन स्पीकिंग भी है, माइनॉरिटी में है, ठीक है। तो 59% पॉपुलेशन जो है वो कहां रहती है, वो रहती है फ्लेमिश रीजन में, जो कि डच भाषा बोलती है। 40% पॉपुलेशन जो है वेलोन रीजन, वेलोनिया वाले क्षेत्र में रहती है, जो कि फ्रेंच लैंग्वेज बोलती है। तो यहां पे आपको क्या देखने को मिल रहा है कि कंट्री में मेजोरिटी में डच स्पीकिंग पॉपुलेशन है, माइनॉरिटी में फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन है। ये कंट्री की बात कर रहा हूं मैं, और one percent population German speaking population है। लेकिन अगर आप यही चीज देखेंगे वहां का जो कैपिटल सिटी है, जैसे इंडिया का कैपिटल दिल्ली है, वहां का कैपिटल है ब्रसेल्स, ठीक है, बेल्जियम का कैपिटल ब्रसेल्स। अब ब्रसेल्स की अगर बात की जाए तो वहां पे खेल उल्टा है, वहां पे मेजोरिटी में फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन रहती है। ब्रुसेल्स का एथनिक कंपोजिशन ऐसा है कि 80% पॉपुलेशन वहां बोलती है फ्रेंच, और जो कंट्री में मेजोरिटी में है डच स्पीकिंग पॉपुलेशन, मात्र 20% पॉपुलेशन रहती है ब्रसेल्स कैपिटल सिटी में। तो जो कंट्री में मेजोरिटी में है वो कैपिटल में माइनॉरिटी में है, कुछ ऐसी वाली सिचुएशन है। आगे बढ़ते हैं तो अब वैसे ही आप देखोगे एक और देश जो हमारे काफी नजदीक है, इंडिया का मैप लेने जाओ श्रीलंका का फ्री में मिलता है। श्रीलंका की अगर बात की जाए तो श्रीलंका का एथनिक कंपोजिशन कुछ ऐसा देखने को मिलता है कि वहां सिन्हाला लैंग्वेज बोलने वाले लोग मेजोरिटी में हैं, जो कि मेजोरिटी बुद्धिस्ट रिलीजन को फॉलो करने वाले हैं, बुद्धिज्म को फॉलो करने वाले हैं। 74% सिन्हाला स्पीकर्स, 18% पॉपुलेशन वहां की तमिल स्पीकर्स की है, जो कि तमिल भाषा बोलती है। अच्छा, तमिल भाषा बोलने वाले जो तमिलियंस हैं उसमें भी दो कैटेगरी है। एक है श्रीलंकन तमिल जो वहां के नेटिव्स हैं, जो कि 13% पॉपुलेशन कंस्टिट्यूट करते हैं, और 5% उस 18 परसेंट में से 13 percent Sri Lankan Tamils, 5 percent Indian Tamils हैं, जो कि इंडिया से जिनके फोर फादर्स प्लांटेशन फ़ील्ड पे काम करने गए थे, वो इंडियन तमिल्स कहलाएँगे। बोलते भाषा तमिल ही है, लेकिन वो इंडियन तमिल्स हैं। तो इस तरह से 18 परसेंट पॉपुलेशन तमिल लैंग्वेज बोलती है। 7 परसेंट पॉपुलेशन वहाँ की ऐसी है जो क्रिश्चियंस हैं, जो कि सिन्हाला लैंग्वेज भी बोलती है और तमिल लैंग्वेज भी बोलती है। तो ये दोनों ही जगह के एथनिक कंपोजिशन हो गए। अब आपको देखना यह है कि डाइवर्सिटी है, ये डाइवर्सिटी कहीं डिवाइड ना कर दे, ये डाइवर्सिटी डिवाइड होती है या फिर अकोमोडेट होती है, वो कहानी के आगे के पार्ट में समझ में आता है। आगे कहानी शुरू होती है मेजोरिटेरियनिज्म इन श्रीलंका के नाम से, जहाँ आपको क्या देखने को मिलता है कि श्रीलंका में श्रीलंका ने आजादी हमारे बराबर में ही पाई थी 1948, हम 1947 में आजाद हुए, बधाई हो। तो अब जैसे अगर आप देखोगे कि श्रीलंका ने आजादी पा ली, आजादी पा लेने के बाद में वहाँ जो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट थी, जो कि मेजोरिटी सिन्हालास की थी, सिन्हाला स्पीकर्स मेजोरिटी में थे, उन्हीं की सरकार, उन्होंने बोला कि क्या है, अब अपनी सरकार है तो अपने हिसाब से लॉ बनाएँगे,
जी?
मेरी मर्जी अनवर भाई।
नहीं, जब आपको अरबी ही नहीं आती।
नहीं मैं नहीं मेरी मर्जी है मैं।
और उन्होंने मेजोरिटेरियनिज्म की पॉलिसी अडॉप्ट करी, जहाँ पे माइनॉरिटीज के बारे में नहीं सोचा गया, मेजोरिटीज के इंटरेस्ट में ही सोचा गया। एक लॉ पास होता है 1956 में, उस लॉ के तहत स्टेट जो है वो बुद्धिज्म रिलीजन को फेवर करेगा, क्योंकि majority of the Sinhalese were Buddhist. दूसरी चीज कि सिन्हाला लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दिया जाएगा। साथ ही साथ आपको देखने को मिलता है कि गवर्नमेंट पोजीशंस में और यूनिवर्सिटीज में एडमिशन में प्रेफरेंस दी जाने लगी सिन्हाला स्पीकर्स को। ये सब देख के तमिल लैंग्वेज वाले जो लोग थे आग बबूला हो गए। उन्होंने डिमांड रेस करी कि उन्हें भी रीजनल ऑटोनॉमी मिलना चाहिए, वो जिस क्षेत्र में रहे वहाँ पे उन्हें रीजनल ऑटोनॉमी मिले, सिन्हालास डोमिनेट ना करे, उनकी भी लैंग्वेज को क्या किया जाए, ड्यू इंपॉर्टेंस दी जाए। लेकिन ये सब हो नहीं पाता है, टेंशंस बढ़ते चले जाते हैं और आपस में लठ चल जाते हैं। और आपको ये देखने को मिलता है कि एक सिविल वॉर जैसी सिचुएशन डेवलप होती है, जहाँ पे कंट्री के अंदर ये सिचुएशन डेवलप हो गई कि वॉर लाइक सिचुएशन डेवलप हो गई because two different groups were fighting. तो ये बड़ा दुखद था। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिला कि श्रीलंका में समस्या क्रिएट हुई, वही डाइवर्सिटी थी बेल्जियम में भी, लेकिन बेल्जियम में समस्या नहीं, समाधान निकला। अकोमोडेशन इन बेल्जियम, बेल्जियम में ऐसा क्या हुआ? बेल्जियम के लोग देख रहे थे कि डाइवर्स ग्रुप्स है, टेंशन क्रिएट हो सकती है, वहाँ पे बड़ी समझदारी से काम लिया गया। बेल्जियम की गवर्नमेंट ने 1970 से 1993 के बीच में अपने कॉन्स्टिट्यूशन को चार बार अमेंड किया, जिसमें हमें यह देखने को मिलता है कि वो ये तय करते हैं कि जो डच और फ्रेंच स्पीकिंग लोग हैं, वो चाहे कितने ही कम या ज्यादा हो, उनकी मिनिस्टर्स के जो नंबर होंगे सेंट्रल गवर्नमेंट में वो बराबर होंगे। तो फ्रेंच स्पीकिंग डच स्पीकिंग बराबर रहेंगे। दूसरा मेजर चेंज जो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में लाए वो ये लाए कि सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी जगह, स्टेट गवर्नमेंट अपनी जगह, स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट की सबऑर्डिनेट नहीं रहेगी, स्टेट गवर्नमेंट को अपनी पावर्स दी गई ताकि वहाँ के लोग एम्पावर्ड फील करें।
दो मेरा तीन तेरा
तीन मेरा। बराबर। फिफ्टी फिफ्टी बराबर है। Everything okay happy no cheating.
Okay very happy no cheating.
तीसरी चीज, जब सेंट्रल गवर्नमेंट में बराबर बराबर का हिस्सा बांट लिया है मिनिस्टर्स ने, तो जो ब्रसेल्स जो कैपिटल सिटी थी वहां पे भी चाहे फ्रेंच मेजोरिटी में थे मिनिस्टर्स बराबर बराबर रहेंगे। और चौथी और इनोवेटिव चीज जो देखने को मिलती है वो ये देखने को मिलती है कि कम्युनिटी गवर्नमेंट बनाई जाती है, मतलब हर भाषा बोलने वाले लोग, फ्रेंच लोग ने अपनी एक फ्रेंच कम्युनिटी गवर्नमेंट, डच लोगों ने अपनी एक डच कम्युनिटी गवर्नमेंट, और उसी के साथ साथ जो जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन थी उन्होंने अपनी एक कम्युनिटी गवर्नमेंट बना ली जो उनके रिलीजन, लैंग्वेज और एजुकेशन से जुड़े मुद्दों पे निर्णय लेगी। तो इस तरह से डाइवर्सिटी थी, लेकिन उस डाइवर्सिटी को उन्होंने डिवीजन में नहीं कन्वर्ट होने दिया, प्यार से अकोमोडेट कर लिया। ये कहानी वाला पार्ट। अब शुरू करते हैं कि क्रक्स क्या है। तो आपने देखा कि श्रीलंका में पावर शेयर नहीं हुई, बेल्जियम में पावर शेयर हुई। तो power sharing जरूरी क्यों है?
मगर क्यों?
दो रीजन है, एक है मॉरल, एक है प्रूडेंशियल। प्रूडेंशियल रीजन की बात करें तो समझदारी भरा काम यही है कि पावर शेयर कर दो तो चांसेस ऑफ कंफ्लिक्ट रिड्यूस हो जाएंगे। जब आप पावर शेयर कर दोगे तो लोग आपस में लड़ेंगे नहीं, सबको बराबर बराबर पावर मिल गई है। दूसरा समझदारी भरा काम यह होता है कि पावर शेयर कर दोगे, लोग लड़ेंगे नहीं, चांसेस ऑफ कंफ्लिक्ट रिड्यूस हो गए तो स्टेबिलिटी रहेगी। अब अगर हम वहीं पे देखें मॉरल रीजन क्या हो सकता है power sharing का, तो मॉरल रीजन यह है कि अगर आप अपने आप को एक डेमोक्रेसी बोल रहे हो, तो अगर आप डेमोक्रेसी हो तो पावर शेयर करना तो बेसिक स्पिरिट है। अगर डेमोक्रेसी और पावर शेयर नहीं करोगे तो झूठी मूठी डेमोक्रेसी से काम नहीं चलेगा दोस्त।
नहीं, झूठ बोल रहा है।
No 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 no, I am telling you.
और खास करके वो लोग जिन जिन्हें आप इन्फ्लुएंस करने वाले हो, आपके निर्णय से जिनके ऊपर प्रभाव पड़ने वाला है, उन लोगों को अगर आप डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में इंक्लूड करोगे पावर शेयर करके, तभी तो ट्रू डेमोक्रेसी कहलाओगे। इसके बाद में चैप्टर का जो अंतिम पड़ाव है वो ये है कि power sharing क्यों जरूरी समझ लिया, power sharing के एग्जांपल्स देख लिए। अब बात यह आती है कि पावर किस किस तरह से शेयर की जाती है। चार सब पॉइंट्स बनते हैं। पहला फॉर्म ऑफ power sharing है when power is shared between different organs of the government. यहां पे किडनी, लिवर और हार्ट वाले ऑर्गन नहीं है। डिफरेंट ऑर्गन से मेरा तात्पर्य यह है कि एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, लेजिस्लेचर, इनके बीच में जब पावर शेयर की जाती है तो कोई भी ऑर्गन ऑफ गवर्नमेंट बड़ा या छोटा नहीं है, सबके बीच में समान लेवल पे, मतलब horizontal form of power sharing हो रही है, जिससे चेक्स एंड बैलेंस बना रहता है। अगर एक एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट आगे बढ़ रहा है तो उसको दूसरा चेक करता है, दूसरा अगर पावर को एक्सेस में एक्सरसाइज कर रहा है तो तीसरा उसको चेक करता है। Checks and balance, horizontal form of power sharing, power is shared among different organs of government.
भाई साहब किधर जा रहे हो? अरे छोड़ के जाओ। अरे यार, अरे हेलमेट।
दूसरा फॉर्म ऑफ power sharing होता है when power is shared among different levels of government. ये vertical form of power sharing है, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट के बीच में पावर शेयर होती है। इस तरह की power sharing से फेडरलिज्म इंश्योर होता है, जो पूरा का पूरा चैप्टर टू है।
तीसरा फॉर्म ऑफ power sharing होता है when power is shared among different social groups. जैसे आपने बेल्जियम में एग्जांपल देखा कि अलग-अलग लैंग्वेज ग्रुप्स के बीच में पावर शेयर किया गया, कम्युनिटी गवर्नमेंट बनती है। इंडिया में रिजर्वेशन भी उसी चीज का एक एग्जांपल है कि आप डिफरेंट डिफरेंट सोशल ग्रुप्स के बीच में पावर शेयर कर रहे हैं। और चौथा फॉर्म ऑफ power sharing है जो कंफ्यूज करता है लेकिन सिंपल है, when power is shared among different political parties, pressure groups और different different type of organisations. इससे क्या होता है कि हर वो व्यक्ति जो आपके डिसीजन से इंफ्लुएंस हो सकता है, आप उसे पावर दो। जब किसी एक पार्टी की सरकार नहीं बन रही तो मल्टीपल पार्टीज अपने बीच में पावर शेयर करके कोलिजन गवर्नमेंट बनाती है। ये fourth form of power sharing का एग्जांपल था। This was the lovely chapter. I hope you people enjoyed it. Signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.